अंपरोध के अपिल जैनलो हैया है है को आरभ गो है मेलकुम तो ऊवर चैनल अम्रूध सर्थियों में मिलने वाला फल थे पर हैं अंप 전ечение पोश्टिक्त ईसकी पेप्वास्थयों में हैं उतनी ही पोश्टिक्त इसकी पत्यों में हैं इना अच्छी मातरा में विटामिन सी होता है साथ ही एंटी बैक्पिरियाल टैनिन और यूजिनोल जैसे ततु भी पाए जाते हैं जिसके कारण अमरूद की पत्तियां पेन रिलीव का काम भी करती हैं मैं आपको अमरूद की पत्तियों की चाय के कुछ लाब बता रहे हूं अमरूद की पत्तियों हमारे कॉलश्टोल लेवल को कम करती है यदि हम तीन महीने इसकी चाय पेने तो हमारा बैड कॉलश्टोल कम होता है और गुड कॉलश्टोल बढ़ता है नमबर टू, डेंगू फिवर में भी अमरूद की पत्यों की चाय फायदे बंद रहती है इससे मरीज की प्लेटलेट्स बढ़ती है नमबर त्री, यह लीवर के लिए अच्छा टोनिक है नमबर फोर, अमरूद की पत्यों की चाय पीने से पेट दर्ग में भी रहत मिलती है यह चाय डायबिटिक पेशन्ट के लिए अच्छी है यह गुलुकोज के लेवल को कम करती है और इंसूलिन के प्रोडक्शन को भी नहीं बढ़ने देती इसे बनाने के लिए एक भी गोने में सवा कप पाने लेकर धुलीवी दो अमरूद की पत्यां छोटे-छोटे पीस करके डाल लें फिर इस पानी को धीमी आज पर अच्छे से पांच मिनट तक पकाएं फिर इसे दो मिनट के लिए धक कर रखतें फिर इसे चान कर इसे या तो ऐसे ही पीएं या फिर इसमें सहर डाल लें यह चाय गर्वती मैला को नहीं देनी है अगर आपको मेरी जान कर यह अच्छी लगी तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिए अधिक से अधिक सेयर कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए निव वीडियो के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए और ओल का बटन सेलेक्ट कीजिए